आज से रामायण करंट अफेयर्स वार्षिकी जो आती है हमारी, उनके वीडियोस आने शुरू होंगे। उस कड़ी में पहला ये बजट और आर्थिक सर्वेक्षण, केंद्रीय बजट और आर्थिक सर्वेक्षण का वीडियो है। आपको बताना चाहते हैं कि लास्ट में अभी ये कच्चा है, लास्ट में आपको टाइप मैटर जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में मिलेंगे। डेली देखते रहिए इन वीडियोस को जो भी आज से शुरू हो रहे हैं। इनकी प्लेलिस्ट एक बना दे रहे हैं, टारगेट 2023 करके एक पहले से ही प्लेलिस्ट है करंट अफेयर्स की, उसको आप अवश्य देख लें। उसमें मंथ वाइज भी आपको करंट अफेयर्स मिल जाएंगे, ठीक है। सुपर फास्ट तरीके से आप रिवाइज कर सकते हैं इसको। और रामायण के भी पार्ट और भी जो करंट अफेयर्स के हमारे स्पेशल आएंगे वीडियोस उसमें मिलेंगे आपको। अगर अभी तक चैनल को ज्वाइन नहीं किया है आपने, जो टेलीग्राम चैनल है, तो उसे अवश्य आप लोग ज्वाइन कर लें। Jai Ho Study नाम है, टेलीग्राम पे जाकर सर्च कर सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम ग्रुप का, उससे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, केंद्रीय बजट 2023-24 जो कि 1 फरवरी 2023 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा रखा गया। ये अमृत काल अर्थात आज़ादी के 75 वर्ष के बाद का पहला बजट है। बजट का आकार जो है पैंतालीस लाख तीन हजार सत्तानवे करोड़ रुपए है, अर्थात लगभग पैंतालीस दशमलव जीरो तीन लाख करोड़ रुपए का ये बजट है। इसमें जो बजट की सात प्राथमिकताएं हैं, इनको सप्तऋषि नाम दिया गया है। कौन-कौन से हैं? समावेशी विकास, अंतिम छोर तक पहुंच, अवसंरचना व निवेश, युवा शक्ति, क्षमता विस्तार, हरित विकास और वित्तीय क्षेत्र। ये सात, इनको सप्तऋषि कहा गया है। बजट की सात प्राथमिकताएं इस बार बताई गई हैं। सरकार के आय और व्यय के जो स्रोत हैं, यहाँ से प्रश्न आते हैं। आय का जो सबसे बड़ा स्रोत है उधार व अन्य देयताएं, यहाँ से सबसे ज़्यादा आय होती है सरकार की, सौ में चौंतीस पैसा। और दूसरे स्थान पे जीएसटी आता है सत्रह पैसे। तीसरे स्थान पे निगम और आयकर दोनों को रख सकते हैं, क्योंकि दोनों ही पंद्रह पंद्रह पैसे की आय कराते हैं सरकार को। चौथे पे केंद्रीय उत्पाद शुल्क सात पैसे और पांचवें पे कर भिन्न राजस्व छः पैसे, बाकी अन्य हैं। वहीं व्यय अगर बात करें, सरकार सबसे ज़्यादा खर्च कहाँ करती है, तो ब्याज अदायगियों में सरकार सौ पैसे में से बीस पैसे खर्च कर देती है। दूसरे स्थान पे जो बड़ा खर्च है वो है करों और शुल्कों में राज्यों को जो हिस्सा देना होता है, इकतालीस प्रतिशत देता है तो अठारह पैसे ये देना पड़ता है इसमें। तीसरे स्थान पे केंद्रीय क्षेत्र की योजनाएँ हैं, सत्रह पैसे देना पड़ता है। वहीं चौथे स्थान पे केंद्र प्रायोजित योजनाओं और वित्त आयोग तथा अन्य अंतरण दोनों को नौ नौ पैसे। तो ये याद रखिएगा इसी क्रम में आय और व्यय का। इस बार की जो थीम है बजट की, अमृत काल के लिए विजन, सशक्त एवं समावेशी अर्थव्यवस्था। इसमें तीन प्रमुख बातें हैं, मुख्य परीक्षा के लिए याद रखिएगा विशेषतः इनको। पहला है युवा वर्ग पर विशेष ध्यान देते हुए नागरिकों को अवसर। दूसरा है रोजगार सृजन और उसमें वृद्धि। तीसरा सुदृढ़ और स्थिर वृहत आर्थिक परिवेश का निर्माण। ये तीन बातें हैं इसमें। पूंजीगत व्यय जो सरकार का है उसमें लगातार बढ़ोतरी हुई है। 2019-20 की तुलना में पूंजीगत व्यय का जो लगभग है तीन गुना वृद्धि हो गई है। ध्यान रखिएगा, लगातार जो वृद्धि हुई है 2019-20 की तुलना करें 2023-24 से तो लगभग तीन गुना वृद्धि हो गई है पूंजीगत व्यय में। राजकोषीय घाटा जो है, अब देखिए घाटे भी महत्वपूर्ण हैं आपके, विशेषकर जो लेटेस्ट है वो पूछता है, लेकिन पिछले वर्ष का भी पूछ लेता है, इसलिए हमने पूरे लिख दिए यहाँ पे, हर वर्ष ही लिखता हूँ। तो राजकोषीय घाटा जो है 2021-22 में 6.7 प्रतिशत था। 2022-23 के संशोधित अनुमानों के अनुसार जो संशोधित आंकड़े हैं 6.4 परसेंट, वहीं 2023-24 में इसके 5.9 परसेंट रहने का अनुमान है। तीनों याद रखिएगा। वहीं लक्षित राजकोषीय घाटा 2025-26 तक जो सरकार ने रखा है 4.5 प्रतिशत से नीचे रहने का अनुमान व्यक्त किया है। राजस्व घाटे की बात करें तो 2021-22 में 4.4 परसेंट था, 2022-23 में 4.1 परसेंट था, 2023-24 में 2.9 परसेंट रहने का अनुमान रखा गया है। प्रभावी राजस्व घाटा 2021-22 में 3.3 परसेंट था, 2022-23 में 2.9 परसेंट था, वहीं 2023-24 में 1.7 परसेंट रहने का अनुमान है। प्राथमिक घाटा 2021-22 में 3.3 परसेंट था, 2022-23 में 3 परसेंट था, 2023-24 में 2.3 परसेंट रहने का अनुमान है। प्रति व्यक्ति आय जो 9 वर्षों में दोगुनी हो गई है, ऐसा सरकार ने कहा है बजट में, ये कितनी हो गई है? एक दशमलव नौ सात लाख प्रति व्यक्ति प्रतिवर्ष हो गई है। उज्ज्वला योजना के तहत 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन प्रोवाइड करवाए गए हैं। कितने? 9.6 करोड़। 9 वर्षों में सरकार ने अपनी उपलब्धि गिनाई है कि भारत दसवें स्थान से पाँचवें स्थान पर पहुँच गया है सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में विश्व में।
बाईस सौ करोड़ रुपए बजट से आत्मनिर्भर स्वच्छ पादप कार्यक्रम आरंभ हुआ है इस बजट में। कितने? बाईस सौ करोड़ रुपए। प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए बजट को छाछठ प्रतिशत बढ़ा दिया गया है और ये कर दिया गया है उन्यासी हजार पाँच सौ नब्बे करोड़ रुपए। रेलवे के लिए इस बार दो दशमलव चार जीरो लाख करोड़ रुपए की पूंजीगत निधि का प्रावधान किया गया है बजट में। 2013-14 से यह नौ गुना अधिक है और अब तक का सर्वाधिक पूंजीगत व्यय निधि है अगर रेलवे की दृष्टि से देखा जाए। तीस स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर की स्थापना होगी। नंबर याद रखिएगा, कितने स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर की स्थापना होगी? तीस, ताकि भारत के जो कुशल, जो कुशल कौशल प्राप्त लोग हैं उनको पूरे विश्व में रोजगार मिल सके। भारत को मिलेट का वैश्विक केंद्र बनाना भा ये लक्ष्य रखा गया है और भारत में मोटे अनाज को अब श्री अन्न की पहचान दी गई है, अब श्री अन्न के नाम से जाना जाएगा। इसके लिए हैदराबाद स्थित भारतीय मिलेट अनुसंधान संस्थान को उत्कृष्टता केंद्र के रूप में बढ़ावा दिया जाएगा, उसे सहायता प्रदान की जाएगी। कृषि क्षेत्र में ऋण का जो लक्ष्य रखा गया है 20 लाख करोड़ तक बढ़ाने का। अवसंरचना में निजी निवेश के अवसरों को बढ़ाने के लिए नया अवसंरचना वित्त सचिवालय स्थापित होगा। शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए सर्वोत्कृष्ट संस्थान के रूप में जिला शिक्षा व प्रशिक्षण संस्थान को विकसित किया जाएगा। एक राष्ट्रीय डिजिटल बाल एवं किशोर पुस्तकालय की स्थापना का प्रावधान है। पुरातन अभिलेखों के डिजिटलीकरण के लिए भारत श्री, भारत श्री अर्थात फुल फॉर्म है भारत शेयर्ड रिपोजिटरी इंक्रिप्शंस की स्थापना की जाएगी। आई गॉट कर्मयोगी सरकारी कर्मचारियों के कौशल प्रशिक्षण के लिए समय के मांग के अनुसार आधुनिकता के लिए कौशल प्रशिक्षण के लिए आई गॉट कर्मयोगी ये जो प्लेटफॉर्म है इसको लॉन्च किया जाएगा। राष्ट्रीय वित्तीय सूचना रजिस्ट्री की स्थापना की जाएगी। केंद्रीय डाटा संसाधन केंद्र की स्थापना का प्रावधान है। महिला सम्मान बचत पत्र, जिसमें महिलाओं के लिए दो लाख रुपए तक की राशि जमा करने की सुविधा के साथ दो वर्ष की अवधि के लिए एक मुफ्त नई लघु बचत योजना का प्रावधान है। नाम है महिला सम्मान बचत पत्र, याद रखिएगा, इसी नाम से पूछ लेगा।
वरिष्ठ नागरिक बचत योजना के लिए अधिकतम जमा राशि को पंद्रह लाख रुपए से बढ़ा करके अब कितनी कर दी गई है? तीस लाख रुपए कर दिया गया है। संभरण कार्यक्रमों के लिए प्रोत्साहन देने के लिए हरित ऋण प्रोग्राम चलाया जाएगा। पीएम प्रणाम योजना वैकल्पिक उर्वरकों को बढ़ावा देने के लिए, रासायनिक उर्वरकों के उपयोग को कम करने के लिए ये चलाया जाएगा। मिष्टी ये किसके लिए है? तो तट रेखा के साथ साथ मैंग्रोव पौधारोपण के लिए मिष्टी कार्यक्रम चलाया जाएगा। गोबर धन स्कीम के तहत कितने 500 नए अवशिष्ट से धन संयंत्र स्थापित किए जाएँगे। राज्यों को 50 वर्षों के लिए ब्याज मुक्त ऋण प्रदान किया जाएगा। राज्यों को जीएसडीपी जो स्टेट की जीडीपी होती है, तीन दशमलव पाँच प्रतिशत के राजकोषीय घाटे की अनुमति है, जिसका कि 0.5 परसेंट विद्युत क्षेत्र में सुधार से जोड़ा जाएगा। एकदम यही लाइन याद रखिएगा, पूछेगा एग्जाम में। आयकर की बात करें तो नई कर व्यवस्था में निजी आयकर में छूट सीमा जो पहले पाँच लाख थी, अब उसे बढ़ाकर सात लाख रुपए कर दिया गया है। ठीक है, अर्थात जिनकी सात लाख रुपए तक इनकम है, अगर सात लाख रुपए के अंदर ही आप कमाते हो, अर्थात अगर आपकी सात लाख रुपए सालाना आय है तो आपको कोई टैक्स नहीं देना होगा। लेकिन जैसे ही आपके सात लाख रुपए से अधिक हो जाएँगे, वैसे ही आप टैक्स स्लैब में आ जाएँगे और कुल पहले छः टैक्स स्लैब थे, अब पाँच हो गए हैं। अब टैक्स स्लैब में जो आपको छूट मिलेगी वो तीन लाख रुपए पर जीरो परसेंट आपको ये देना पड़ेगा, अर्थात तीन लाख तक पे आपको पूरी छूट मिलेगी। उसके बाद तीन से छः लाख रुपए तक पाँच प्रतिशत, छः से नौ लाख रुपए तक छः दस प्रतिशत, नौ से बारह लाख रुपए अगर आपकी आय है तो पंद्रह प्रतिशत, बारह से पंद्रह लाख रुपए आय है तो बीस प्रतिशत और पंद्रह लाख से ज़्यादा अगर आपकी आय है तो तीस प्रतिशत तक आपको आयकर देना पड़ेगा। आपको थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो रही होगी कि आप यहाँ बता रहे हैं कि सात लाख रुपए तक कोई आपको टैक्स नहीं देना होगा, ज़ीरो, यहाँ पर तीन लाख बता रहे हैं। तो आपको बता दें कि जब तक आपकी सात लाख रुपए या उसके उससे नीचे आपकी आय है तो आपको ज़ीरो परसेंट उस आप टैक्स स्लैब में आएँगे ही नहीं कुल मिलाकर के। लेकिन सात लाख रुपए से अधिक मान लीजिए कि आपकी आठ लाख रुपए आय है, ठीक, तो आप इस चीज़ से बाहर हो जाएँगे, इस छूट से बाहर हो जाएँगे, तब आप टैक्स स्लैब में आ जाएँगे। अर्थात तब तीन लाख तक आपको कोई कर नहीं देना पड़ेगा, बचे हुए पाँच लाख रुपए तक के लिए आपको कर देना होगा, अर्थात पाँच प्रतिशत के दर से आपका पाँच लाख पर टैक्स लगेगा।
पाँच करोड़ रुपए से अधिक की आय पर उच्चतम अधिभार पर दर जो है सैंतीस प्रतिशत जो थी वो घटाकर पच्चीस प्रतिशत कर दी गई है। इसलिए अब अधिकतम व्यक्तिगत आयकर दर में उनतालीस प्रतिशत तक की कटौती होगी। इसको सैंतीस प्रतिशत से घटाकर पच्चीस प्रतिशत कर दिया गया है। तो टोटल अगर जोड़ लिया जाए, ठीक है, आयकर स्लैब और इसको, तो अधिकतम किसी को उनतालीस प्रतिशत तक की कटौती करवानी होगी। वस्त्रों और कृषि को छोड़ करके, ध्यान रखिएगा किसको, वस्त्र और कृषि को छोड़ करके बेसिक सीमा शुल्क दरों की संख्या 21 से घटाकर कितनी कर दी गई है, तेरह कर दी गई है। तेरह प्रकार के अब शुल्क लगेंगे, दर, शुल्क दर लगेंगे। पूंजीगत निवेश परिव्यय में तैंतीस दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि के साथ इसे दस लाख करोड़ रुपए किया जा रहा है। अब इसको कई बार सरकार ने कई मंचों पर कह दिया है, इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है पॉइंट, याद रखिएगा, जो कि जीडीपी का 3.3 परसेंट है। एसटी जो शेड्यूल कास्ट हैं, अनुसूचित जनजाति के उन्नयन के लिए प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन ये शुरू किया जाएगा, इसका प्रावधान बजट में है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता के लिए कितने उत्कृष्टता केंद्र खोले जाएँगे? तीन। मंत्रालयों को आवंटन की दृष्टि से देखें तो सर्वाधिक आवंटन जो है रक्षा मंत्रालय को है पाँच दशमलव नौ चार लाख करोड़ रुपए। दूसरे स्थान पे सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय आता है दो दशमलव सात जीरो लाख करोड़ रुपए। तीसरे पे रेल मंत्रालय दो दशमलव चार एक लाख करोड़ रुपए। चौथे पे उपभोक्ता मामले का मंत्रालय दो दशमलव जीरो छः लाख करोड़ रुपए। पांचवें पे गृह मंत्रालय एक दशमलव नौ छह लाख करोड़ रुपए। प्रमुख योजनाओं के लिए आवंटन अगर देखें तो प्रधानमंत्री आवास योजना को सर्वाधिक आवंटन है उन्यासी लाख उन्यासी हजार पाँच सौ नब्बे करोड़ रुपए का। जल जीवन मिशन में भी बढ़ाया गया है इस बार सत्तर हजार करोड़ रुपए का प्रावधान है। मनरेगा में अगर देखा जाए पिछले वर्ष की तुलना में तो पिछले वर्ष मनरेगा में खर्च हुए थे नवासी हजार चार सौ करोड़ रुपए, इस बार घटा दिया गया है, साठ हजार करोड़ रुपए कर दिया गया है। पीएम किसान को भी साठ हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। राष्ट्रीय शिक्षा मिशन को अड़तीस हजार नौ सौ तिरपन करोड़ रुपए। तो अगर देखा जाए मनरेगा में तो इसमें घटाया गया है, बाकी सब में बढ़ाया गया है, इसलिए ये भी एक प्रश्न बन सकता है। किसानों को प्राकृतिक कृषि अपनाने के लिए सहयोग देने के लिए कितने दस हजार बायो इनपुट संसाधन केंद्रों की स्थापना की जाएगी।
विभिन्न उपलब्धियाँ भी सरकार ने इसके साथ ही बजट में गिनाई हैं, जिसमें प्रमुख जो उपलब्धियाँ हैं जो परीक्षा दृष्टि से महत्वपूर्ण है, स्वच्छ भारत मिशन के तहत कितने घरेलू शौचालय स्थापित किए गए हैं? ग्यारह दशमलव सात करोड़ जो घरेलू शौचालय है। उज्ज्वला योजना के तहत नौ दशमलव छः करोड़ एलपीजी कनेक्शन प्रोवाइड करवाए गए हैं। 102 करोड़ व्यक्तियों को 220 करोड़ कोविड टीके लगाए गए हैं। सैंतालीस दशमलव आठ करोड़ प्रधानमंत्री जनधन खाते खोले गए हैं। ग्रामीण घरों को 9 करोड़ पेयजल कनेक्शन प्रदान किए गए हैं। रक्षा बजट जो है अगर देखें तो कुल बजट का तेरह दशमलव एक आठ प्रतिशत हो गया है। लगभग पिछले वर्ष से देखें तो तेरह प्रतिशत की वृद्धि की गई है। ये जो रक्षा बजट है जीडीपी का लगभग दो प्रतिशत है, ये, ये भी याद रखिएगा। स्वास्थ्य क्षेत्र की बात करें तो 2019 में जीडीपी का एक दशमलव चार प्रतिशत व्यय होता था, वहीं 2023 में जीडीपी का 2.1 परसेंट व्यय हो रहा है। शिक्षा क्षेत्र में बात करें तो 2019 में जहां जीडीपी का 2.8 परसेंट व्यय शिक्षा क्षेत्र में भारत करता था, वहीं 2023 में ये बढ़ करके 2.9 परसेंट हो गया है। अब आइए आर्थिक सर्वेक्षण पे आते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण की बात करें तो पहली बार उन्नीस सौ पचास इक्यावन में बजट के साथ ही इसको प्रस्तुत किया गया था। 1964 से इसको बजट से अलग कर दिया गया। एक दिन पहले इसको, चूंकि एक वर्ष पहले के पूरे आंकड़े सरकार देती है, तो एक दिन पहले इसको इसको रखा जाता है। वित्त मंत्री के मुख्य आर्थिक सलाहकार के मार्गदर्शन में आर्थिक मामलों के विभाग के आर्थिक प्रभाग के द्वारा इसको तैयार किया जाता है। बाद में इसको वित्त मंत्रालय के द्वारा मंजूरी दी जाती है। वर्तमान में जो मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं, इनका नाम भी याद रखिएगा, वी अनंत नागेश्वरन। 31 जनवरी 2023 को वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन द्वारा इसको बजट को, बजट के एक दिन पहले प्रस्तुत किया गया। दो वॉल्यूमों में इसको प्रस्तुत किया गया है। पिछली बार एक ही वॉल्यूम में प्रस्तुत किया गया था, इसलिए दो वॉल्यूम में है इस बार, याद रखिएगा। थीम इस बार की क्या है? मध्यावधि स्थिति, आशावादी तथा विश्व विश्वसनीय। ठीक है, mid term position, optimistic and confident इस बार की थीम है। किसकी? आर्थिक सर्वेक्षण की। राजकोषीय घाटा के बारे में जो आंकड़े हैं 2019-20 में ये जीडीपी का 4.7 परसेंट था। 2020-21 में जीडीपी का 9.2 परसेंट हुआ। 2021-22 में 6.7 परसेंट हुआ जीडीपी का। 2022-23 में ये जीडीपी का 6.4 परसेंट रहा। जीडीपी ग्रोथ रेट, वृद्धि दर के संबंधित जो आंकड़े हैं 2019-20 में जीडीपी ग्रोथ रेट रही 3.7 परसेंट, दो हज़ार बीस इक्कीस में 6.6 percent, sorry minus six six point six percent, Covid era में आपको याद होगा माइनस में ग्रोथ रेट चली गई थी जीडीपी की। 2021-22 में 8.7 परसेंट हुआ, 2022-23 में 7 परसेंट हुआ, 2023-24 में इसके 6 से 6.8 परसेंट वृद्धि के अनुमान है आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार। वहीं 2022-23 में विभिन्न क्षेत्रों का देखें जीडीपी की वृद्धि में जो योगदान रहा, कृषि का 3.5 परसेंट, उद्योग का 4.1 परसेंट और सेवा का 9.1 परसेंट। मुद्रास्फीति की बात करें तो 2022-23 में थोक मूल्य सूचकांक पर ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत थी, वहीं उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर यह 6.8 परसेंट। विदेशी मुद्रा भंडार की बात करें तो पाँच सौ बासठ दशमलव सात दो बिलियन डॉलर अर्थात पाँच सौ तिरसठ तिरसठ बिलियन डॉलर लगभग ये भारत का विदेशी मुद्रा भंडार है और इस मामले में भारत विश्व का छठा देश है। पहले तीन स्थान पे जो हैं चाइना, जापान और स्विट्जरलैंड हैं। ये दिसंबर 2022 के अंत तक का ये आंकड़ा है, याद रखिएगा, आर्थिक सर्वेक्षण जो प्रस्तुत किया गया था। वर्ष 2022 में भारत शीर्ष प्रेषण प्राप्तकर्ता देश बना। भारत को 100 बिलियन डॉलर इसकी प्राप्ति हुई प्रेषण से, ठीक है, जो बाहर से पैसे आते हैं। भारत नंबर वन पे रहा पूरे विश्व में, दूसरे स्थान पे मैक्सिको रहा, तीसरे पे चाइना, चौथे पे फिलीपींस और पांचवें पे मिस्र। खाद्यान्न उत्पादन की बात करें तो रिकॉर्ड उत्पादन हुआ 315.7 मिलियन टन खाद्यान्न उत्पादन भारत में 2021-22 में, जो चौथे अग्रिम अनुमान आए हैं उसके अनुसार। वहीं 2020-21 में देखें तो 310.7 मिलियन टन था, तो वृद्धि काफ़ी इसमें देखी गई। विभिन्न जो उत्पाद हैं, जो खाद्यान्न हैं, उनके उत्पादन में अग्रणी जो राज्य हैं, चावल में पहले स्थान पे पश्चिम बंगाल है, दूसरे स्थान पे उत्तर प्रदेश, तीसरे पे पंजाब है। गेहूँ में पहले स्थान पे उत्पादन सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में होता है, फिर मध्य प्रदेश, फिर पंजाब में। मक्के का सर्वाधिक उत्पादन कर्नाटक में, उसके बाद मध्य प्रदेश में, फिर महाराष्ट्र में। मोटे अनाजों में कर्नाटक पहले स्थान, चूँकि मोटे अनाज का ये वर्ष भी है इसलिए ये पूछ सकता है, कर्नाटक पहले स्थान पे, दूसरे पे मध्य प्रदेश, तीसरे पे महाराष्ट्र। सॉरी, मोटे अनाज में कर्नाटक पहले स्थान पे, दूसरे पे राजस्थान, तीसरे पे महाराष्ट्र। महाराष्ट्र। चने के उत्पादन में महाराष्ट्र पहले स्थान पे, दूसरे पे कर्नाटक और तीसरे पे उत्तर प्रदेश।
अरहर के उत्पादन में महाराष्ट्र पहले स्थान पे, दूसरे स्थान पे मध्य प्रदेश, तीसरे स्थान पे राजस्थान। कुल दलहन में अगर देखें तो मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा, फिर उसके बाद महाराष्ट्र, फिर राजस्थान। कुल खाद्यान्न उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पे अकेले पूरे देश का सत्रह दशमलव सात सात प्रतिशत, seventeen point seven seven percent उत्पादन उत्तर प्रदेश करता है। दूसरे स्थान पे मध्य प्रदेश प्रदेश तीसरे स्थान पे पंजाब। मूंगफली के उत्पादन में पहले स्थान पे है गुजरात, दूसरे स्थान पे राजस्थान, तीसरे पे तमिलनाडु। रेपसीड और सरसों के उत्पादन में पहले स्थान पे है राजस्थान, दूसरे पे मध्य प्रदेश, तीसरे पे हरियाणा। सोयाबीन के उत्पादन में पहले स्थान पे महाराष्ट्र है, दूसरे पे मध्य प्रदेश, तीसरे पे राजस्थान। सूरजमुखी के उत्पादन में पहले स्थान पे कर्नाटक है, दूसरे पे तेलंगाना, तीसरे पे उड़ीसा। कुल तिलहन के उत्पादन में अगर देखें तो पहले स्थान पे राजस्थान है, दूसरे स्थान पे मध्य प्रदेश, तीसरे स्थान पे गुजरात है। गन्ने के उत्पादन में देखें तो उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है, अकेले इकतालीस दशमलव जीरो नौ परसेंट योगदान है। दूसरे पे महाराष्ट्र है, तीसरे पे कर्नाटक है। कपास के उत्पादन में पहले स्थान पे गुजरात है, दूसरे पे महाराष्ट्र है, तीसरे स्थान पे तेलंगाना है। जूट और मेस्ता के उत्पादन में पहले स्थान पे पश्चिम बंगाल है, दूसरे पे असम है, तीसरे पे बिहार है। चीनी के उत्पादन में देखें तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश है। वहीं ब्राजील के बाद भारत दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश भी है, अर्थात चीनी का सबसे बड़ा निर्यातक पूरे विश्व का ब्राजील है। आयात निर्यात के आंकड़े अगर देखें तो निर्यात गंतव्य अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा भारत निर्यात करता है यूएसए को, दूसरे स्थान पे यूएई को, तीसरे पे नीदरलैंड आ गया है चाइना के स्थान पे, चौथे पे चाइना, पांचवें पे बांग्लादेश। आयात की बात करें तो भारत सर्वाधिक आयात चीन से करता है, उसके बाद यूएई, तीसरे स्थान पे यूएसए, चौथे पे रूस। निर्यात की मदें अगर देखें तो सबसे ज़्यादा निर्यात भारत करता है इंजीनियरिंग सामानों का, दूसरे स्थान पे पेट्रो उत्पाद, तीसरे स्थान पे जेम्स और ज्वेलरी, चौथे स्थान पे रसायन, पांचवें पे दवाएँ। ध्यान रखिएगा, निर्यात की बात करें तो टॉप टेन में पहली बार चावल ये पहुँच गया है। सोलह दशमलव जीरो नौ परसेंट की वृद्धि हुई है चावल के निर्यात में अगर देखें पिछले वर्ष के तुलना में। आयात मदें अर्थात सर्वाधिक आयात किसका करता है भारत, तो पेट्रोलियम का, दूसरे पे पेट्रो उत्पाद, तीसरे पे इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, चौथे पे कोयला, पांचवें पे विद्युत और गैर विद्युत वस्तुएँ। अप्रैल से नवंबर 2022 में सकल कर राजस्व में पंद्रह दशमलव पाँच प्रतिशत की वार्षिक वृद्धि हुई है, ये पूछ सकता है एक लाइन में। अप्रैल से दिसंबर 2022 के मध्य सकल जीएसटी संग्रह में भी चौबीस दशमलव आठ प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। केंद्र सरकार का पूंजीगत व्यय जीडीपी के एक दशमलव सात प्रतिशत के दीर्घकालीन वार्षिक औसत जो 2009 से 2020 तक लगातार लगभग रहा, इससे लगातार बढ़ते हुए वर्तमान में कितना हो गया है, 2.5 परसेंट।
आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अप्रैल 2022 से लगातार अब तक रेपो रेट में दो दशमलव दो पाँच प्रतिशत की वृद्धि की है। प्रमुख कच्चे माल पर आयात शुल्क को घटाकर शून्य कर दिया गया, जबकि लौह अयस्क और सांद्र के निर्यात पर कर को तीन तीस प्रतिशत से बढ़ाकर पचास प्रतिशत कर दिया गया। H S code A one one zero one के तहत गेहूँ उत्पादों के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया गया, वहीं चावल के निर्यात पर शुल्क लगाया गया। ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, टेक्निकल है। 2005-6 से 2019-20 के मध्य इकतालीस दशमलव पाँच करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर हुए भारत में। यूएनडीपी का जो बहुआयामी गरीबी सूचकांक का आंकड़ा था उसको यहीं पर बताया गया है। 31 दिसंबर 2022 तक 28.5 करोड़ असंगठित श्रमिकों ने ई श्रम पोर्टल पर पंजीकरण करवाया अपना। बेरोज-, बेरोजगारी दर के बारे में आर्थिक सर्वेक्षण में कहा गया कि 2018-19 में ये 5.8 प्रतिशत थी, जो कि 2020-21 में घट करके 4.2 प्रतिशत हो गई है। भारत ने गैर जीवाश्म ईंधनों से 40 प्रतिशत अधिस्थापित बिजली क्षमता का लक्ष्य वर्ष 2030 से पहले ही तय कर लिया है। वर्ष 2029-30 तक अधिष्ठापित विद्युत क्षमता 800 गीगावाट होने का अनुमान है, जिसमें गैर जीवाश्म ईंधनों से 500 गीगावाट से अधिक क्षमता होने की संभावना है। अठारह आठ सौ में 500 गीगावाट से अधिक जी गैर जीवाश्म ईंधनों से होंगे, ठीक है, सौर ऊर्जा आदि से। सॉवरेन ग्रीन बांड फ्रेमवर्क की बात की गई, ये कब से जारी किया गया? नवंबर 2022 से जारी किया गया है। 2030 तक कम से कम 5 मिलियन मीट्रिक टन की वार्षिक हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता विकसित की जाएगी। 2030 तक कितना लक्ष्य रखा गया है? 5 मिलियन मीट्रिक टन का, याद रखिएगा। राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन जिसको कुछ समय पहले ही स्टार्ट किया गया, इसके तहत 2030 तक दो प्रमुख लक्ष्य हैं, याद रखिएगा। 6 लाख रोजगार प्रदान करना और जीवाश्म ईंधनों, पेट्रोल, डीजल आदि के आयात में 1 लाख करोड़ रुपए से अधिक की संचयी कटौती करना। अक्टूबर, अक्टूबर 2022 तक जो अधिष्ठापित क्षमता है, सौर ऊर्जा क्षमता है, कितनी है भारत की? इकसठ दशमलव छह गीगावाट है। भारत मोबाइल फोन का विश्व में दूसरा सबसे बड़ा निर्माता देश हो गया है। हैंडसेट उत्पादन जो भारत में 6 करोड़ था लगभग दो सौ पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह में 6 करोड़ यूनिट, वो बढ़ करके 2021 में 29 करोड़ यूनिट हो गया है। भारत में कुल टेलीफोन सब्सक्राइबर की संख्या 117 करोड़ थी नवंबर 2022 तक। वहीं कुल टेली घनत्व भारत का चौरासी दशमलव आठ प्रतिशत रहा नवंबर 2022 तक। तो ये आपके बजट और आर्थिक सर्वेक्षण के आंकड़े थे। इसमें वे सभी महत्वपूर्ण आंकड़े हैं जो आपके बजट और आर्थिक सर्वेक्षण से आपको प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा के लिए आंकड़े प्रोवाइड करते हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को मदद मिलेगी इससे। आप लोग बार बार इन्हें देखिए, पूरी तरीके से रट डालिए। बहुत बहुत धन्यवाद।